आज जब मुंबई इंडियन्स का आखरी मैश हो गया है IPL का आज मैं आप लोगों का ध्यान देलाना चाहता हूँ उस पहले वीडियो के उपर जो हमने आक्षन के बाद किया था ना जो मुंबई की आनलेसिस हमने की थी आक्षन आनलेसिस आज ये मैं इसको उपर मैं इसको स् वाली है और मुंबई किस तरह से परफॉर्म करेगी ये अगले दो तीन पहले दो तीन मैचेस में ही पता चल जाने वाला है जो कि हमको पता चल गया था और हमने पहले मैच से ही ये कहना शूरू किया था जो कि हमने आक्षन आनलेसिस में कहा था कि जिस तरह से इन लोगों बेहिमानी की है, रोहिष शर्मा के साथ, इन लोगों के चहरे पे कालिख पुतनी बिलकुल जरूरी है, और ये होके रहेगा, और हमने उस वीडियो में Divine Justice की भी बात की थी, Divine Justice इसी को कहते हैं, आप किसी शरीफ आदमी को दोका देंगे, तो आपका नंबर दसवा ही आएगा, मुंबई इंडियन्स लाग सर पटक पटक के मर गए, लेकिन आठ पॉइंट से आगे नहीं बढ़ पाये, इस से जदा शर्मनाक परफॉर्मेंस कुछ हो नहीं सकती ही मुंबई इंडियन्स की, और देखिए इसी को Divine Justice बोलते हैं, इसमें किसी और दूसरे ने कुछ भी नही किया, जो हुआ, अपने आप हुआ है, और आप लाग सर पटकते रह गए, लेकिन आप कुछ करने ही पाए, तो ये, अब इसके पीछे मुझे तो ये देखना है, अभी भी, हाला कि ये पता चलना तो बहुत मुश्किल है, कि ये सब किया किसने, और किसके दिमाग की ओपच थी, और किसने, ये सोचा कि, मतलब जिस तरह से इन लोगने रोहिष शर्मा के साथ किया था न, उसमें definitely ये था, कि उसको बेज़त करने की कोशिश की गई थी, कोई रीजन नहीं था, कि ये लोग रोहिष शर्मा के साथ, उसको बिना बताए, उसकी कप्तानी से खटाते, य यह लोग बहुत आसानी से कर सकते थे लेकिन चुके इनोंने रोह शर्मा को बेना बताए हार्दिक पांडिया को कप्तान बनाया इससे पता चलता है कि इनके मन में चोर था और इनके मन में चोर था तो फिर उपर वाले ने कर दिया रहा हिसाब बराबर अब लग गई ना तो टॉप मेनेजमेंट भी था ग्राउंड पर लेकिन मैं तो मतलब मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी है देखिए अगर कुछ बेहिमानी की है तो वो पलट के आपके पास वापस आईए अब आप सूचरे थे कि हार्दिक पांडिया तो हमको चैंपियन ही बना देगा पता नहीं क्या कर देगा आपकी तो टीम बड़ी स्ट्रॉंग है रोहे शर्मा कौन होता है रोहे शर्मा तो डलता हुआ सूरेज है रोहे शर्मा की हमको क्या चिंता है और रोहे शर्मा की हमको इज़द भी करने की क्या जरूरत है उसकी तो बेज़द ही करके निकाल दो व आखरी मैच में अल्टिमेटली रोहे शर्मा नहीं रन बनाए और किसने रन बनाए रोहे शर्मा इस इस स्कोरर टुडे बाकी क्या इसके बाद मतलब अच्छी खासिक टीम खिलाते हुए भी आज आप लोग 18 रन से यह जितने भी रन से मैच हार गए यह बहुत आसानी से आप मैच आज भी जीत सकते थे लेकिन हार देख पंडिया का तो दिमाग ही नहीं पता नहीं कहा है उसका दिमाग और बाकी जो कोचेस बैठे हुए पाच-पाच मोटे-मोटे उनको भी दिमाग में कुछ नहीं आ रहे है यार आप एक बात बताईए कि मतलब आप 244 रन का स्कोर चेस कर रहे थे आप 6 वेकेट रहते हुए भी मैच हार गए 18 रन से आप मैच हारे हो और आपके 6 विकेट गिरे थे ऑल आउट हो गए होते तो मैं मान सकता था क्या रीजन है कि 6 वेकेट गिरने के बाद भी आप लोग रन नहीं मना पाए आपने इशान किशन को क्यों बेज मतलब क्या है यार यह तो दिमाग भी घर पे छोड़ाए हो या पर दिमाग के ऊपर बिलकुल दूल जम गई है यह क्या हो रहा है यह सब देखिए यह टॉल बॉल्स डाउन टू डिवाइन जस्टेस आप बेइमानी करोगे तो आपके साथ यही होगा आप कहीं मूँ दिख क्यों किया है ना तो आप इसका जवाब किसी को किसी को देनी की जरूरत नहीं है अपने आप घर जाओ और घर में जाके मिरर में अपनी शकल देखो और फिर बोलो कि हा मैंने चोरी की रोह शर्मा के साथ बेइमानी की बस बहुत अच्छी बात है आप देख लो आप क्या उ जितने भी मुंबई इंडियंस में इन्वाल्ड हैं मैनेजमेंट में और जो जो भी इस दिशियन का पार्टी था वो सब की चीचा लेदर हुई है अब किस मुझ लेके आप लोग ग्राउंड पे आते हो और उसके बावजूद भी बेशाभों की तरह बैठे रहते हो मतलब मैं तो दाग देता हूँ यार मोटी चमडी होने की आदमी की क्या गजब के लोग है यार ये लोग इतने मतलब इतने बेजज़ती कैसे आदमी सेयन कर सकता है और जबकि आप इसको बहुत आसानी से अवाइड कर सकते थे तो बात वही होती है कि कितने लाखो करोडों ये कोई जरूरी नहीं है आदमी अगर कोई बिजनस अच्छा कर लेता है इसका मतलब ये नहीं है कि वो कोई बहुत ज़्यादा मौरली बहुत स्ट्रॉंग हो गया है या वो सारे डिशियन सही ही लेगा या वो जो भी पैसे के दम पे जो डिशियन लेगा तो उससे वो ये नहीं होता है भीया आखिर दुनिया में इमांदारी कहीं है और उपर वाला कहीं है जो ये सब देख रहे तो वो ये साप कर दिया बराबर आप लोग अभी भी सोधर जाओ अगले साल भी नहीं तो यह हो जाएगा आपके साथ। मुझे लगता है कि अब देखता हूं मैं कि यह क्या करते हैं अब मुंबई इंडियंस नहीं रहने वाली जो रोहेशर्मा के टाइम पर थी चाहे कुछ भी हो जाए अभी आज आप मेरी ये बात भी नोट कर लिए अगले IPL में और उसके अगले IPL में भी आप देख लेना अब मुंबई इंडियंस का वो जलवा नहीं रहेगा जो अभी तक था रोहेशर्मा के अंडर में अब वो कभी नहीं हो सकता है आप कितने ही आप बड़े बड़े कोच लियाओ सचेन तेंदुलकर को वहां डगाउक में नही याई वहीं बिठा दो आप उसको कुछ नहीं होने जाने वाला है जब आपके सलाकारी बेलकुल डरपोग टाइप के हैं और जो सहीब सला आपको नहीं देते हैं तो आपका कुछ नहीं हो सकता है और इस तरीके की सला आप पता नहीं है organized system involved है या नहीं है ये तो मैं कई बा कुछ मालूम था और ओनर्स ने सब किया है अगर किया है तो बहुत गलत किया है तो वह आप देख रहे हैं नतीज़ा क्या है अब इसमें तो मैं क्या कह सकता हूं बतलब ये तो हम आक्षण के बाद की अनलेसिस से कहते चले आ रहे हैं कि आपको इसकी मूँ की खानी पड़ेगी यार हमारे जैसे लोग आपको बता रहे थे आपको समझ में नहीं आया आपको और किसी ने नहीं कही ये बात और किसी ने भी नहीं कही आप क्या सोचते हो या आपके वो जो प्रॉब्लम ये भी है असल में कि ये जो टेस्ट क्रिकेटर्स और ये कंसल्टेंट्स और ये सब जो इनको हायर कर लेते हैं ना ये लोग तो ये तो क्या है अब इनके बंधुआ मजदू टाइप के हो जाते है तो अब ये क्या बोल सकते हैं ये तो हां में हां ही मिलाएंगे ना तो हां में हां मिलाने वाले तो चम्चे से जादा कुछ हो नहीं सकते वो कंसल्टेंट नहीं हो सकते तो अब ये बात वही है अभी आप लोग जितने लोग ये मैं ये देख रहे हैं अनलेसेस या आप में हायर करते हूं तो अगर आप किसी competent आदमी को हायर करते हैं तो फिर आप उसको प्रेशराइज मत करिए आप उसकी सला मानिए और आप उससे बोलिए कि भाई क्या सही है मेरे लिए आप वो बताईए यह नहीं कि जो आप चाहते हैं वो उससे कहलवाएं वो फिर उसका कोई फा कि अगल भी होता है कि आरे नहीं नहीं यह पांच-पांच-दस-दस कोच रख लेके बैड़ गए वहाँ सचेंते दुनकर को भी बिठा लिया हुआ क्या नतीजा क्या निकला चलिए छोड़िए यह सब बाते करना बेकार है इन सब बातों में कोई दम नहीं है जिसको समझ में नहीं आना है उसको कभी समझ में नहीं आएगी और जिनको समझ में आती है उनकी बाते सुनता कोई नहीं तो ये तो अब आप लोग गवाएं इस बात के आप चाहें तो हमारे सारे वीडियोज उठा के देख लें हम सारे वीडियोज में बात करते चले आ रहे थे और ये तो IPL शुरू होने के पहले से हम कह रहे हैं कि इनकी छीचा लेदर होनी है और छीचा लेदर हुई और ऐसी मतलब अगर पांचवा चटवा भी आता तो भी एक थोड़ा सा फेस सेविंग तो कुछ हो जाती कि चलो नए टीम थी या नया कप्तान था हाला कि नया क्या कप्तान यार पुराना पापी है वो मुंबई इंडियेंस का उसको पकड़के लेके आया और आपने ये सब किया पूरी टीम का हो गया सब कवाड़ा चलो अब देखते हैं अगले साल आप कैसे सुधारते हो इसको आप सुधारने वाला है नहीं आखिर मुझे तो यही लगता है यह सुधरेगा नहीं चलिए खेर आप मैच की बात करते हैं मैच क्या लगनाउ ने लगनाउ टॉस हारगी पिचारी और मुंबई ने तो हादिक पंडिया टॉस हमेशा जीट जाता है वो एक हमारे वीवर थी वह कह रहे थी यह नालाइक हमेशा टॉस जीट जाता है और फिल्डिंग ले लेता है पहले उसके बावजूद दसवे नमबर पर आया है बताईए आप यह एक और चमतका इनके 69-43 थे जब हुडा आउट हुआ है और मतलब 10 ओर में 69-43 शुरू में तो यह केल राहूल तो अपना वही पुरानी स्टाइल में ही चालू हुआ इसके तो बल्ले में बॉल नहीं आ रही थी एक तो शकल पे तो मैं हमेशा ही बोलता हूँ कि इसके 12 बजा रहता है पता 29 ठोग दिये एक तो तेंदुलकर एक तो यह अरजुन तेंदुलकर को क्यों है यह बली का बकरा बनाने लिया है आज भीया हम बहुत पहले कह चुके है कि अरजुन तेंदुलकर को अब देखिए यह बात कहने में फिर मुझे बुरा लग रहा है वो लड़का क्रिकेट के लिए फिट नहीं है जैसे वो पप्फू पॉलिटिक्स के लिए फिट नहीं है वैसे यह कृकेट के लिए फिट नहीं है इसके दोडने से हथी अ जब यह रढ़ता है तो मुझे तो बहुत हथी अठी इससे अच्छा तो लड़किया दोड़ देती है रान आप में आरं किये उसको जहां जहां उसको पंद्रवे ओवर में जहां पहली दो बॉलों पे दो छक्के माले निकलेस पूरण ने तो उसके बाद ये स्मार्टनेस में उसको मालूम है कि फिर बाहनक कर लो कि मेरी तो टांग मुड़ गई है कि क्रैम पा गया है और बाहर जाके चुपचा आ ये तो मानना पड़ेगा मुझे गजब की स्मार्टनेस सिखाई ये या पता नहीं बाहर से किसी ने मैसेज भीज़ देऊ कि भीज़ निकाल लो इसको जैसा कि पिछले साल के IPL में आपको याद है पिछले साल के IPL में ही ये हुआ था या उसके पिछले साल वाले में जब एक मैच में पंजाब के अगेस्ट इसको खिलाया था और सेंकरन ने इसके दोलाई की थी बुरी तरीके से अर्जुन तेदूलकर की उसके बाद अगला मैच इनका जीटी के साथ था तो जीटी में तो आपको तो पता है शुबमन गिल और इधर अर्जुन तेदूलकर अब जो अर्जुन तेदूलकर को कहला दिया शुबमन गिल के सामने तो अब वह बहुत साथ शुबमन गिल कैसे पीटेगा इसको और यह कैसे बाल करेगा इस चक्कर में यह स्मार्टनेस बहुत इंको समझ में आती है और यह क्या है हमको नहीं समझ में आती है क्या यह दुनिया बहुत समझ में आती है कि कौन क्या कर रहा है और उसका क्या मतलब है हादिक पंडिया किस तरह से ground पे चलता है उसका क्या मतलब है उसके body language का क्या मतलब है और जब वो interview देता है तो उसके किस word का क्या मतलब होता ही हमको बहुत अच्छी तरह समझ में आता है ये लेकिन समझने वाले अगर समझ के भी ना समझें, तो कोई कुछ नहीं कर सकता है, ये तो अब आपने देखी लिया है कि इस बार स्मार्टने से नोंने दिखाई, तो उसका क्या नतीजा निकला, और ये देखते हैं, अगले साल ये स्मार्टने सपनी सुधारते हैं कि नहीं, तो ये 29 रन मतलब सोचिए आप कि जहां 10 ओवर में 69 for 3 स्कोर था इनका, उसके बाद इन्होंने बाकी 10 ओवर में 145 रंस ठोके हैं इन लोगोंने, गज़ा भी कर दिया, और 214 का स्कोर पान खेड़े के मैदान पर कोई इतना बहुत जादा नहीं था, इन लोग बनाना चाहिए था, लेक जब शुरू हुए ये लोग, आज तो रोहे शार्मा ने बहुत अच्छी बैटेंगी, और हमको तो बहुत खुशी है कि रोहे शार्मा ने अच्छी बैटेंगी, वर्ल कप के लिए तो ज़रूरी है रोहे शार्मा, हम तो पहले से कहके बैठे हैं कि रोहे शार्मा फोलेग बस फिर उसके बाद क्या था इनका हो गया सब कबाड़ा फिर तो रेगुलर इंटरल्वल्स पे इनके विक्ट गिरते रहे 98 पे रोहेद आउट हो गया रहा रोहेद आउट हुआ उसके बाद मुहसें खान ने इसको हर्दिक को आउट कर दिया 119 में हर्दिक ने एक चक्का मारा था लेकिन यही है जलालत किस्मत में लिखी हो तो कोई क्या कर सकता है हो गया याउट हो गया कबाड़ा कुछ तो भी एक आता इसी की चक्कर में चपरी, हार्दिक पांडिया की चक्कर में, कि अरे ये तो मूबै इंडियांस का कैटन है, इंडियांटीम का वाइस केटन है, तो मेरी तुर निकल पड़ेगी आप, ये तो मेरा कर देगा कुछ नकुछ, दोनों बरबार हो गए, अभी तो आप देखने हैं हार्देख पांडिया की बात बात में करेंगे यह लेकिन इशान किशान अब कहीं का नहीं रहा बिलकुन इशान किशान वो श्रेय सैयर इनकी दो कॉड़ी की अउकात नहीं रह गई है यह जो हरकत इनुने की है न यह जो अपनी रंजी ट्रॉफी खेले और रंजी ट्रॉफी छोड़के वो अपनी केके आर की टीम में चला गया श्रेय सैयर और यह चला गया बढ़ोदा में प्रेक्टिस करने इन्नों की बहुत बुदी दुर्गती होने वाली है बहुत जादा दुर्गती होगी कोल में लाके यह तो होगे ना 196 पे ओल आ कंबर पे आए अब इह इन लों का तो बहुत घुजब का मैच हुआ और मैं दो बहुत खुश हुँ जो इनकी दुर्गती क्वई होनी चाहिए बुरी नजर वाले का मूँ काला होना चाहिए, बुरी नियत वाले का मूँ काला होना चाहिए, जो की बराबर हुआ है, और ये नहीं होता, तो हमको बहुत तकलिफ हो जाती है, हमें रोहशर्मा से कोई प्रेम नहीं है, लेकिन ये किसी भी आदमी के साथ अगर ज्यात्ती होगी, उस के साथ उसको इंसल्ट करने की कोशिश होगी, तो हमको तकलिफ होगी, और हम जरूर बोलेंगे, चाहे कोई बोले या ना बोले, अब बाकी वो जो वहाँ बेठे हुए, वो कोई बोलने वाला नहीं, ना कोई कमेंटेटर बोलेगा, ना कोच बोलेगा, किसी की इमत नहीं है मुंबई इंडियन्स के आगे बोलने की क्योंकि सब को पैसे चाहिए मुंबई इंडियन्स से अब फिर वो अलग-अलग equations आ जाती है इसलिए कोई बोलता नहीं है लेकिन बात वही है कि जब आप ऐसे सलाकार रखते हो अपने पास या इसे सलाकार खरीदते हो जो सच्चा ही नहीं बोलते आपको तो फिर आपका पतन तो निश्चित है बिलकुल तो वो तो बड़े बुड़े कहके गए हैं वो तो हो नहीं था और हुआ आपका अब लेकिन देखते हैं अगले साल आप क्या करते हो अगले साल आपकी और पेंट भड़ जाएगी आपको समझ में ही नहीं आएगा कि अब करे तो करे क्या क्योंकि अभी तो कर ली सारी पॉलिटिक्स कर ली सब कुछ कर लिया लेकर कुछ हो के नहीं गया बाकी अब अगली साल पहले तो यह देखना पड़ेगा इनको कि आर्दिक पंडिया फिट भी रता है कि नहीं अब हार्दिक पंडिया के लिए एक बहुत अच्छी चीज जरूर मैं कह सकता हूँ हार्दिक पंडिया की जितनी शीचा लेदर हुई है हार्दिक पंडिया को जितनी गालिया पड़ी है अब हार्दिक पंडिया के पास सिर्फ एक और एक ही तरीका है अपनी खोई हुई इज़त को रीगेन करने का अब वल्ल कप में जा शराफत के साथ अच्छा परफॉर्म कर अच्छा परफॉर्म कर इंडिया को मैचेस जिता ब अगर ये करेगा न तो इज्जत रीगेन हो जाएगी और तब जाके हार्दिक पांडिया की अगले साल IPL में भी इज्जत वापस आजाएगी लेकिन अगर वहां पर गड़बड की न वर्ल्लकप में तो फिर कोई ठिकाना नहीं होगा इसलिए मेरी नेक सला है कोई अगर बता सके हार्दिक पांडिया को तो बता दे नहीं तो मेरी तरफ से बाड़ में जाओ मुझे क्या लेना देना है करो जो करना है अपने कर्मों का फल भुगतो बस दूसरे को दोका दोगे तो तुमारे साथ यही होगा और होना भी चाहिए चलिए यह तो हो गई आज के मैश की अ प्ले आफ की पॉसबिलिटीज के बारे में कि 1,2,3,4 प्ले आफ में कौन हो सकता है उसमें हम ने की थी तो वो आप लोग उपर में बटन में दे रहा हूं आप उसको भी देख सकते हैं और उसको देख के आप बताईए कि आपको क्या लगता है कि RCB और Chennai में से कौन पहु